हेलो दोस्तों, आपका Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम आपके लिए Math के कुछ इम्पोर्टेंट प्रश्न लाए हैं जो प्रीवियस ईयर exam ntpc और Group d में पूछे जा चुके हैं, जो agragami आने वाले exam ntpc और Group d के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रश्न है, zero point two, zero point zero zero four, zero point zero zero three गुणे zero point zero zero five, इसका मल्टीप्लिकेशन करना है। पहले अंक का गुणा कर लेते हैं, पाँच ते पंद्रह, चौको साठ, दूना के एक सौ बीस, यानी कि एक सौ बीस लिखते हैं। और दशमलव गिनते कितने स्थान पे है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यहाँ से दस अंक बाएं तरफ लगाते हैं। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यानी दशमलव यहाँ पे लगेगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यानी कि आपका राइट आंसर ये होगा, आपका राइट आंसर ये होगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, यदि zero point two seven upon P square equal to twenty seven हो, इसको solve करते हैं ट्वेंटी सेवन, तो पी का मान ज्ञात करना है। तो इसके लिए ट्वेंटी सेवन को यहाँ पे लाते हैं और पी स्क्वायर को यहाँ पे लेके जाते हैं, तो twenty seven upon twenty seven upon P square, दशमलव हटाने के लिए क्या करते हैं, मल्टीप्लिकेशन, दशमलव का स्थान पे एक, एक और दो, दो अंक बढ़ा, दो को जीरो बढ़ा देते हैं, तो यहाँ से दशमलव समाप्त हो जाएगा। तो सत्ताईस से सत्ताईस कैंसिल। तो दोस्तों यहाँ पे कितना लिखेंगे, one by hundred upon P square, यहाँ से स्क्वायर दोनों पक्षों को वर्गमूल लेंगे, यहाँ से वन बाई टेन हो जाएगा, यहाँ पी, तो पी का मान कितना हो जाएगा दोस्तों, जीरो पॉइंट वन, यानी कि पी का मान जीरो पॉइंट वन होगा। आपका राइट आंसर, इसका राइट आंसर दोस्तों डी होगा। यह आपके सामने प्रश्न है, इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, हल कीजिए कि तीन दशमलव दो गुणे दस पे फोर भागे टू गुणे दस पे फाइव, इसका राइट आंसर बताइए। तो हल करते हैं इसको, तीन दशमलव दो गुणे दस पे फोर भागे दो गुणे दस पे फाइव, तीन दशमलव दो गुणे दस पे फोर में दो गुणे दस पे फाइव का भाग देना है। तो इसके लिए यहाँ से दशमलव हटाएंगे तो बत्तीस होगा बटा के दो, तो यहाँ पे दस गुणे दस पे फोर दस पे फाइव, तो यहाँ से ये सोलह हो जाएगा, यहाँ से चार कटेगा तो यहाँ पे कितना बचेगा, तो सोलह अपान दस गुणे दस यानी कि सोलह अपान दस पे दस। तो इसका राइट आंसर ये होगा। इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। देखिए दोस्तों कितना सिंपल है, चुटकियों में solve कर रहे हैं आप क्वेश्चनों को। यदि आप इसी तरह प्रैक्टिस करते रहें तो प्रत्येक क्वेश्चन को चुटकियों में solve करेंगे। अगला प्रश्न, ये आपका अगला प्रश्न है दोस्तों, इसको solve करते हैं। देखिए zero point zero zero three two, sorry यहाँ पे एक और ज़ीरो है, जीरो पॉइंट सिक्स। यदि इसी तरह प्रैक्टिस करते रहेंगे दोस्तों तो आपका Math बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। यहाँ से दशमलव हटाने के लिए दशमलव का स्थान पर एक लिखते हैं और जितने अंक होते हैं, जितने देखिए एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पे पाँच जीरो आप बढ़ा देंगे, एक दो तीन चार पाँच अपान देखिए यहाँ पे सिक्स बाई टेन लिख सकते हैं, तो दो तीन छः, दो पाँच दस, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा दो बटा के दस के पावर फाइव और पूरे पे पावर तीन बाई फाइव। जब घात पे घात होता है दोस्तों तो उसका गुणा करते हैं। देखिए तीन बटा के पाँच गुणे पाँच, तो पाँच से पाँच कट गया, तो दो बटा के दस, यहाँ पे तीन घात होगा, तो इसका के दो दुना के चार, चार दुना के आठ, आठ बटा के हज़ार हो जाएगा। तो देखिए यहाँ भाग देंगे तो zero point zero zero eight, इसका right answer zero point zero zero eight होगा। इसका राइट आंसर दोस्तों बी ऑप्शन करेक्ट होगा। इसका right answer zero point zero zero eight होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, आपके सामने अगला प्रश्न है।
यह आपके सामने प्रश्न है दोस्तों, इसको solve किया जाए तो हल करते हैं। One seven eight multiplication thirty four साठ बावन, तो इसको हल करना है कि six point zero five two भागे one point seventeen point eight. इसको solve करने के लिए यहाँ से थर्टी फोर चौंतीस का मान निकालते हैं तो ये इतना होगा वन सेवन एट। दोस्तों इसको solve करते हैं यहाँ पे, इसका अर्थ है कि six point zero five two में सेवनटीन पॉइंट फाइव से सेवनटीन पॉइंट एट से भाग देना है। देखिए इसी रूप में इसको बनाना है तो इसके लिए यहाँ से दशमलव हटाते हैं सिक्स, यहाँ से एक तीन अंक तीन को जीरो और गुणे वन सेवन एट, यहाँ पे दस टेन हो जाएगा। यहाँ से दशमलव हटाने के लिए ये इससे कट जाएगा six zero five two upon one seven eight गुणे, देखिए ये पूरे इतने के जगह पे हम चौंतीस लिख सकते हैं, इसकी जगह पे थर्टी फोर लिखिए तो thirty four sorry thirty four upon सौ, इसका जब भाग देंगे थ्री फोर हो जाएगा, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ये आपका अगला प्रश्न है, बहुत सिंपल है दोस्तों, इसको solve करते हैं। देखिए zero point three two one, zero point three two one minus zero point one seven nine, zero point one seven nine upon zero point three two one minus one seven nine. इसको हल करने के लिए दोस्तों आपको एक फार्मूला याद होना चाहिए। वो फार्मूला है A square minus B square, तो एक कोष्ट में हो ए प्लस बी, एक कोष्ट में ए माइनस बी। इस सवाल को solve करने के लिए देखिए ये दो बार लिखा है तो इसको एक बार लिख सकते हैं, थ्री टू वन का whole square minus zero point one seven nine का whole square upon zero point three two one minus zero point one seven nine. अब इसी को एक ला प्लस में एक ला माइनस में लिखेंगे, लिखते हैं Zero point three two one plus zero point one seven nine कोष्ठ बंद, अगला कोष्ठ में zero point three two one minus zero point one seven nine upon zero point three two one minus zero point one seven nine. देखिए दोस्तों ये इससे कट जाएगा पूरा। अब ऊपर क्या करेंगे, हम ऐड कर देंगे, तो नौ नौ एक दस, सात दो नौ एक दस, तीन एक चार एक पाँच, या दशमलव के स्थान पर दशमलव जीरो। तो ये आपका राइट आंसर हुआ। यानी कि इसको solve करने से बस डायरेक्ट ये इसका फार्मूला लगा कि डायरेक्ट आंसर आप निकाल सकते थे दोस्तों। आपको हम बता रहे थे कुछ समय लग रहा है, लेकिन जब आप solve करेंगे तो इसको दो से तीन सेकेंड, मुश्किल से दो से तीन सेकेंड में solve कर देंगे दोस्तों इस तरह के प्रश्न के। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों इस प्रश्न का ये डी, डी करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.